Hello everyone, welcome to learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class6 Civics की बुक का चैप्टर 8 Rural Livelihoods का पार्ट 2। पार्ट 1 में हम लोग काफ़ी कुछ कवर कर चुके हैं, एब्रप्टली वीडियो बंद हो गया था, तो यहाँ से फिर हम देखते हैं यहाँ से। हाँ, on being in a debt मतलब उधार में होना। तो हम लोगों ने पहले पढ़ा है कि फार्मर्स जैसे कि सीकर जो है उनको बोरो करनी पड़ती है मनी, उनको उधार लेना पड़ता है ताकि वो कुछ चीज़ें खरीद पाएँ, जैसे कि सीड्स, फर्टिलाइज़र्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह। तो ये मनी जो है वो मनी लेंडर्स से, जो ज़मींदार होते हैं उनसे बोरो करते हैं। अगर सीड गुड क्वालिटी के नहीं हुए या फिर उन पर कीड़ों ने अटैक कर दिया तो अगर और अगर फसल ख़राब हो गई तो उनको डेट वापस करना, उधार वापस करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। क्रॉप जो है वो मानसून की वजह से भी बर्बाद हो जाती हैं, जैसे कि कई बार बारिश सही ना पड़े या फिर बहुत ज़्यादा बारिश पड़ जाए। जब ऐसा होता है तो फार्मर्स जो है वो लोन बैक पे नहीं कर पाते हैं और फैमिलीज़ को सर्वाइव करना पड़ता है, मतलब बहुत ही बुरी हालत हो जाती है फैमिलीज़ की और उनको और ज़्यादा मनी उधार लेनी पड़ती है। अब सून जो है लोन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, चाहे वो कितना भी अर्न कर ले वो उसको पैसे को वापस कर ही नहीं पाते हैं, वो उधारी के जाल में फंस जाते हैं, कॉट मतलब फंस जाते हैं उधारी के जाल में। कई इसलिए रिसेंटली कई सारे हम लोग न्यूज़ सुनते हैं कि फार्मर डिस्ट्रेस में आकर के कई बार सुसाइड कमिट कर लेते हैं। उनकी इतनी हालत ख़राब हो जाती है कि उनका उधार इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वो पूरी ज़िंदगी भी अगर मेहनत करें तो भी उस उधार को वापस नहीं कर पाते, इस वजह से वो सुसाइड कई बार आत्महत्या कर लेते हैं। तो ट्रांसप्लांटिंग पैडी, पैडी उगा रहे हैं यहाँ पर लगभग 20 एकड़ के लैंड में। रामलिंगम एंड करुथम्मा, तो अब देखिए इन एडिशन टू लैंड जो रामलिंगम, रामलिंगम के पास 120 एकड़ का लैंड था, रामलिंगम की एक राइस मिल भी है और उनकी शॉप भी है जो कि सीड्स और पेस्टिसाइड्स को बेचती है। और राइस मिल के लिए वो खुद की भी मतलब अपना पैसा भी उन्होंने लगाया है राइस मिल को लगाने के लिए, और उन्होंने कुछ उधार भी लिया है बैंक से। वो पैडी खरीदते हैं पास के, मतलब जो चावल है वो पास के गाँव से खरीद लेते हैं, और राइस जो है वो उनकी मिल में जो है प्रोड्यूस करते हैं वो लोग और ट्रेडर्स को बेच देते हैं, जो कि मतलब राइस को काफ़ी ज़्यादा क्लीन करना होता है, साफ़ सफाई भी करनी होती है ना, इसके लिए राइस मिल्स होती हैं। और ये रामलिंगम की मिल में ये काम हो जाता है और इससे उसकी इनकम काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो ये हमने देखा रामलिंगम के बारे में। अब हम लोग agricultural labourers and farmers in India, तो एग्रीकल्चर लेबरर्स जो खेतों में काम करते हैं लेबरर्स और फार्मर्स इंडिया में पूरे। तो कालपट्टू विलेज के बारे में हमने देखा कि जो एग्रीकल्चर लेबरर्स हैं मतलब जो खेती मतलब किसान काम करते हैं, किसान क्या कहें आप, वो ऐसे लेबर्स होते हैं, मज़दूर होते हैं जिनके पास अपना लैंड नहीं होता, जैसे कि तुलसी, और कुछ स्मॉल फार्मर्स भी होते हैं सेकर जैसे, कुछ बड़े फार्मर्स भी होते हैं रामलिंगम जैसे। इंडिया में लगभग out of in India nearly 2 out of every 5 rural families are agriculture labourer families. तो 5 में से जो हैं 2 तो एग्रीकल्चर लेबरर्स ही हैं, मतलब उनके पास अपना कोई लैंड नहीं है। इंडिया में लगभग वही है, देखिए हो गया। और अब सारे के सारे डिपेंड करते हैं दूसरे लोगों पे कि उनको कहीं से कहीं से काम मिल जाए, या फिर कुछ ऐसे हमारे देश में किसान हैं जिनके पास लैंड तो है मगर बहुत ही कम लैंड है, मतलब कुछ किसान हैं जिनके पास लैंड ही नहीं है, कुछ हैं जिनके पास बहुत थोड़ा लैंड है और बहुत ही कम ऐसे किसान हैं जिनके पास बड़ा लैंड हो। अगर जो छोटे फार्मर्स होते हैं जैसे कि शेखर जैसे जिसके पास दो एकड़ लैंड है, तो वो बहुत ही कम उगा पाते हैं अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए, तो वो उनको और फैक्ट्री वगैरह में भी काम करना पड़ता है, गाय वगैरह पाल के अपना जीवन यापन वो करते हैं। इंडिया में लगभग एट्टी परसेंट किसान जो हैं वो छोटे फार्मर्स ही हैं जैसे कि शेखर है, और लगभग सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी परसेंट फार्मर्स ही हैं जो बड़े फार्मर्स हैं, रामलिंगम जैसे। रामलिंगम बड़ा फार्मर था, है ना, उसकी मिल भी थी, और शेखर जो है छोटा फार्मर है। एट्टी परसेंट फार्मर्स हमारे देश में छोटे फार्मर्स ही हैं। और जो लार्ज फार्मर्स होते हैं बहुत ही बड़े बड़े लैंड पे कल्टीवेट करते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं। लार्ज पार्ट जो उनका प्रोड्यूस होता है जो बड़े फार्मर्स का होता है वो बाज़ार में बेचने के लिए जाता है। और उन्होंने काफ़ी जो फार्मर्स जिनके खूब बड़े बड़े लैंड है उन्होंने अपने बिजनेस भी स्टार्ट कर लिए हैं, जैसे कि दुकानें खोल ली हैं और पैसा उधार देते हैं, व्यापार करते हैं, छोटी छोटी फैक्ट्रीज़ भी लगा ली हैं, जैसे रामलिंगम ने लगा ली थी राइस मिल। हम लोगों ने देखा कि we have looked at farming in Kalapattu. Kalapattu में जो जैसे फार्मिंग होती है देखा हमने। Apart from farming many people in rural areas, farming के अलावा काफ़ी सारे लोग जो जंगलों पे डिपेंड करते हैं, जानवरों पर, एनिमल हस्बेंड्री मतलब जानवरों को पाल करके पैसा कमाते हैं, डेयरी प्रोड्यूस जैसे कि दूध, गाय, घी, मक्खन ये सब बेचते हैं, फिशिंग है ना, फिशिंग भी करते हैं। एग्जाम्पल के लिए कुछ विलेजेस ऐसे हैं सेंट्रल इंडिया में, मतलब मध्य प्रदेश वगैरह वाले रीजन में, जहाँ पे फार्मिंग भी होती है और एंड कलेक्शन और जंगलों से भी वो सामान लाते हैं और उसका भी इस्तेमाल करते हैं और वो भी सोर्स ऑफ लाइवलीहुड है। मतलब जंगलों से काफ़ी सारे फल, पेड़ों की जड़ें या फिर काफ़ी सारी वो इस्तेमाल में आती हैं दवाइयाँ और मेडिसिनल हर्ब्स वगैरह बनाने के लिए, जैसे कि महुआ, तेंदू लीव्स और हनी जो है, जो कि ट्रेडर्स को वो लोग बेच देते हैं, शहद वगैरह, तेंदुआ वगैरह, तेंदुआ नहीं सॉरी, तेंदू करके होता है, तेंदू की लीव्स होती हैं और उनसे एडिशनल इनकम उनको मिल जाती है। सिमिलरली जो है वो दूध भी बेच देते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी को अपने आसपास, जिससे उनको मतलब थोड़ी सहायता मिल जाती है। कोऑपरेटिव सोसाइटी का क्या मतलब है, देखिए जैसे कि क्या होता है ना कि गांव में सबके पास एक एक दो दो गाय भैंस हैं, अब जो वो एक्स्ट्रा दूध होता है वो एक ऐसी एक छोटी सी कंपनी टाइप की होती है कोऑपरेटिव सोसाइटी, उसको बेच देते हैं तो उससे उनको पैसे मिल जाते हैं। इन कोस्टल एरियाज़ जो समुद्री तटों पर बसे हुए गांव वगैरह हैं वहाँ पर लोग मछली पालन करते हैं। तो मछली पालन के बारे में कालपट्टू में तो हम लोगों ने देख लिया था हमने कैसे वो खेती वगैरह करते हैं। अब हम लोग अरुणा के और पेरीवेलन की लाइफ के बारे में पढ़ेंगे जो कि पेटूपेट में रहते हैं। अब village close to Kalapattu, Kalapattu के पास ही पेटूपेट एक विलेज है, उसके बारे में हम देखते हैं स्टोरी। तो यहाँ पर थोड़ा सा बचा, यहाँ ये वाला रह गया था ना, terrace farming in Tamil sorry Nagaland. तो नागालैंड में टेरेस फार्मिंग कैसे होती है, आ, ये जो विलेज है जिसका नाम चिजामी विलेज है, called Chizami which is a Phek district in Nagaland. तो चिजामी विलेज है फेक डिस्ट्रिक्ट में नागालैंड की। यहाँ पर लोग जो हैं वो चाखेसांग कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं और टेरेस फार्मिंग करते हैं। तो नागालैंड में टेरेस फार्मिंग होती है, चाखेसांग कम्युनिटी के द्वारा की जाती है। इसका मतलब ये है कि लैंड जो है ना, टेरेस फार्मिंग क्या होता है, हिल पर, यानी कि जो पहाड़ों पर जो लैंड होता है वो ऐसे टेढ़ा टेढ़ा सा होता है और उनको is made into flat plots and carved out in the steps. तो मतलब एक पहाड़ों पे काफ़ी टेढ़ा मेढ़ा लैंड होता है, उसको पहले प्लेन करते हैं और फिर उनको सीढ़ी जैसा ऐसे कैसे करके, जैसे सीढ़ी होती है ना, इस तरीके से वो काट देते हैं ताकि पानी भी उस पर रुक जाए और अच्छे से उस पर कल्टीवेशन हो सके। ऐसा लैंड होता है, इस पर तो फसल उगाना मुश्किल है, तो टेरेस फार्मिंग सी कर देते हैं थोड़ी, है ना। तो थोड़े से स्टेप्स वगैरह बना देते हैं जिससे वो अच्छे से कर पाएँ farming. The people of Chizami have their own individual fields, उनके अपने अपने खेत होते हैं, but they also work collectively in each other field. सबके अपने अपने भी फील्ड हैं और एक दूसरे के साथ भी मिल करके काम करते हैं। सिक्स से आठ का ग्रुप बना लेते हैं माउंटेन साइड पे और वो वीड्स, वीड्स का मतलब होता है जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं उनको उखाड़ देते हैं। हर ग्रुप जो है साथ में बैठ करके खाते हैं और अपना दिन गुजारते हैं। This goes on for several days until the work is completed. तो साथ में काम करते हैं जब तक वर्क कंप्लीट नहीं हो जाता। अब हम लोग देखते हैं पेडूपेट विलेज के बारे में, अरुणा और पारीवेलन की कहानी। कालपट्टू के पास ही एक और गांव है पेडूपेट। यहाँ के लोग जो हैं अपना जीवन यापन करते हैं फिशिंग करके, मतलब वो मछली पाल मछली पालन करते हैं या फिर मछली पकड़ के लाते हैं समुद्र से। और इनके घर जो होते हैं वो समुद्र के पास होते हैं। And one finds rows of catamarans and nets lying around. तो आप लोग नेट्स वगैरह सूखती हुई इनके घरों के बाहर इजीली देख सकते हैं। लगभग सुबह के सात बजे काफ़ी सारी एक्टिविटी होनी शुरू हो जाती है बीचेस पर। ये टाइम होता है जब catamarans run with their catch and women gather to buy and sell fish. तो कातामार्स जो है आ जाते हैं, जो उन्हें फिशेस पकड़ी होती है, वुमेन आ जाती हैं खरीदने के लिए। फिर my husband Parivelan, my brother and my brother in law return late today. तो कहती हैं कि मेरा हस्बैंड पारीवेलन और उसके भाई और, और कुछ लोग जो हैं आज लेट आए और मेरे को काफ़ी ज़्यादा उनके लिए चिंता हो गई थी। They go to the sea together in our catamaran. तो हमारे कातामरन में जो है वो सी में साथ में गए थे। उन्होंने कहा they said they were caught in a storm, मतलब वो बता रहे थे कि वो एक तूफान में फंस गए थे। I have kept aside some fish for the family. तो जो फिश पकड़ के लाए मैंने कुछ फिश तो अपनी फैमिली के लिए रख दी और I will auction the rest, बाकी मैं बेच आऊँगी। मनी जिससे जो मैं बेच के लेकर के आऊँगी वो हम चार हिस्सों में बांट देंगे, क्योंकि each one for each person, चार लोग गए थे, मतलब जितने भी लोग गए थे या जो भी उनका हिस्सा बनता है उस हिसाब से मैं उन्हें बांट दूंगी। तो चार हिस्से होंगे। Who went for fishing and fourth one is for the equipment. Equipment मतलब जिस सामान से उन्होंने जो है फिशिंग करी है। देखिए तीन हिस्से तो तीन लोगों में बटेंगे, तीन लोग गए थे, और चौथा हिस्सा इक्विपमेंट का, मतलब जिसका वो सामान है चौथा हिस्सा उसको जाएगा। Since we own the catamaran catamaran engine and nets we get that share too. तो क्योंकि इनका नेट है, काटामरन है, इंजन है, इसलिए इनको जो चौथा हिस्सा है सामान वाला वो इनको भी मिलेगा।
तो ये कहते हैं कि हमने बैंक से लोन लिया था और हमने इंजन खरीदा था which is fixed on to the catamaran, जो काटामरन पे लगाया था और सी पे जाते हैं so that they can get a better catch. तो इंजन वाली जो बोट होगी उसमें आराम से जा कर के वो अच्छी सी कैच पकड़ के लेकर के आ सकते हैं, अच्छी फिशेस ला सकते हैं। विमेन जो कि फ़िश खरीदती हैं वो अपने साथ basket carry them in baskets to be sold in the nearby villages. तो यहाँ से कहती हैं कि विमेन काफ़ी सारी खरीदती हैं फिशेस और आसपास के गाँव में बेचने के लिए जाती हैं अपनी टोकरियों में लेकर के। और देन काफ़ी ट्रेडर्स भी हैं जो कि सामान यहाँ से फिशेस खरीदते हैं और शहरों में शॉप्स पे बेच आते हैं। I will only finish the auction by noon. तो इस सारा बेचना बेचना में नून तक मेरा ख़त्म हो जाएगा। इवनिंग में मेरे हस्बैंड और मेरे रिलेटिव्स जो हैं अनटेंगल करेंगे, मतलब खोलेंगे और जो नेट है उनको रिपेयर करेंगे, ठीक से रखेंगे। फिर अगले दिन सुबह मॉर्निंग में लगभग सुबह दो बजे they will set out to the sea again, मतलब रात के लगभग दो बजे आप कह लीजिए सीज में वो फिर से चले जाएंगे। Every year for at least about four months during the monsoon, हर साल लगभग चार महीने मानसून के टाइम पर सी के लिए सी में नहीं जा सकती क्योंकि बारिश ज़्यादा होती है और उस समय पर फिशेज़ जो हैं वो अंडे दे रही होती हैं। इस टाइम पर हम लोग जो हैं वो ट्रेडर से उधार लेकर के सर्वाइव करते हैं। इसकी वजह से हम लोगों को अपनी फ़िशेज़ जो है ट्रेडर को सेल करनी सेल करनी पड़ती हैं और and can not do our action. अब अगर ट्रेडर से वो लिया है, उधार लिया है तो ट्रेडर्स को ही बेचनी पड़ती है और हम लोग अपने हिसाब से नहीं बेच सकते, ऑक्शन करके बोली लगा के नहीं बेच सकते। दोज लीन मंथ्स, मतलब वो जो लीन मंथ्स होते हैं जहाँ पैसे नहीं आते, काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। तो कहते हैं कि लास्ट ईयर जो है सुनामी भी आ गई थी जिसकी वजह से भी हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुई थी। अब Rural Livelihoods, यहाँ पे हमें बताते हैं जो रूरल एरियाज़ के गांव में रहने वाले लोग हैं वो काफ़ी कई तरीक़ों से अपना पैसा कमा लेते हैं। कुछ जो है फार्म्स में, खेतों में वर्क करते हैं और अपनी जीवन यापन जो है नॉन फार्म एक्टिविटीज़ जैसे कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे कि दूध बेच करके और गोल्ड स्मिथ और कुछ पॉट्स बनाते हैं, कुछ कपड़े वगैरह धोते हैं काफ़ी सारे। तो फार्म के अलावा और सारे जैसे कि काम करते हैं। जो फार्म में वर्क करते हैं उसमें क्या क्या होता है कि भाई लैंड लैंड प्रिपेयर किया जाता है फसल को मतलब उगाने के लिए पहले ज़मीन तो अच्छी होनी चाहिए, फिर उस पर बुआई होती है, फिर जो फालतू की चीज़ें होती हैं उसको काटा जाता है और फिर उसके बाद क्रॉप उगाई जाती है। तो we depend on nature for growth of these crop, हम नेचर पे डिपेंड करते हैं कि भाई ये क्रॉप ग्रो होगी। तो ये कहते हैं इसलिए हमारी जो लाइफ है वो कुछ hence life revolve around certain season, कुछ सीजन्स में, कुछ महीनों में हमारी ज़िंदगी उसके ही चारों ओर घूमती रहती है। लोग बिज़ी होते हैं गेहूं उगाने में या फिर फसल उगाने में और फिर उसकी कटाई में, and less so at other times. और उसके इस जब सीज़न चल रहा होता है कटाई का, बुआई का, तब तो बिज़ी रहते हैं, फिर उसके बाद थोड़ा कम बिज़ी होते हैं, काम खाली रहते हैं। रूरल पीपल जो है in different regions of the country grow different crops, अलग अलग लोग अलग अलग फसलें उगाते हैं। However we do find similarities in their life situation and in problems that they face. अलग अलग हिस्सों में देश के अलग अलग फसलें उगाई जाती हैं, बट उनकी जो दिक्कतें हैं, उनकी जो लाइफ है वो मोर और लेस सेम ही होती है। How people are able to survive और earn will depend upon the land that they cultivate. तो किस तरीके से लोग सर्वाइव करेंगे या कैसे अर्न करेंगे वो डिपेंड करता है कि उनकी ज़मीन कैसी है। काफ़ी सारे Many depend on those lands for work as labourers. तो कुछ लोग जो होते हैं वो लेबर की तरह, मजदूर की तरह काम करने के लिए मजबूर होते हैं ज़मीनों पर, क्योंकि उनके पास अपना कोई लैंड नहीं होता। तो कुछ फार्मर्स होते हैं जो अपनी क्रॉप्स उगाते हैं खुद के लिए भी, अपने लिए रख लेते हैं और बाकी जो बचती है वो मार्केट में बेच देते हैं। Some have to sell to traders from whom they have borrowed money. कुछ लोगों को भाई जिन ट्रेडर्स से या मनी लेंडर्स से जिन्होंने फसल खरीदी होती है उनको ही बेचनी पड़ती है अपने सर्वाइवल के लिए। फैमिली को कई बार जो है मनी बोरो करनी पड़ती है, मनी उधार, पैसा उधार लेना पड़ता है जब कोई काम नहीं होता। कुछ फैमिलीज़ होती हैं रूरल एरियाज़ में जो कि थ्राइव करती हैं लार्ज एकर्स ऑफ लैंड, काफ़ी बड़े बड़े land businesses and other activities भी होती हैं। कुछ गांव के लोग होते हैं कि काफ़ी बड़े बड़े लैंड्स भी होते हैं, बिजनेस और दूसरे काम भी करते हैं, पर ज़्यादातर जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं, एग्रीकल्चर लेबरर्स होते हैं वो और फिशिंग फैमिलीज़ या फिर क्राफ्ट पर्सन होते हैं विलेज के, उनके पास मतलब ज़्यादा काम नहीं होता है पूरे साल पैसा कमाने के लिए। तो कुछ फैमिलीज़ जो बड़ी बड़ी हैं वो तो अच्छे से रह पाती हैं, पर ज़्यादातर फैमिलीज़ जो छोटी हैं जिनके पास लैंड नहीं है या फिर वो लैंडलेस लेबरर्स हैं, मजदूर हैं, उनके पास साल में काफ़ी कम ही काम होता है और काफ़ी कम ही कमा पाते हैं। तो ये लोग, ये हमने इस चैप्टर में देख लिया Rural Livelihoods के बारे में कि गाँव में किस तरीके से लोग अपना जीवन यापन करते हैं। तो ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया और लास्ट चैप्टर इस बुक का है अर्बन लाइवलीहुड्स, वो हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। Thank you.